हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
बाड़मेर में निजी बस पर पथराव, शराब के नशे में पत्थरबाजी करने का आरोप। बाड़मेर में रविवार को एक निजी बस पर पथराव किया गया। बताया जा रहा है कि सवारी चढ़ाने को लेकर विवाद हो गया। वहीं कई जगह पर ट्रांसपोर्टेशन सुविधा में अव्यवस्था देखने को मिली। रीट परीक्षा की दूसरी पारी खत्म होने के बाद परीक्षार्थी अपने अपने शहरों की तरफ बस में सवार होकर निकल रहे थे। इसी दौरान रात 8 बजे के आसपास बाड़मेर जिला मुख्यालय के पास रोडवेज बस डिपो पर सवारी चढ़ाने को लेकर विवाद हो गया, जिसमें निजी बस पर पथराव किया गया। आरोप है कि रोडवेज डिपो में शराब के नशे में रोडवेज कर्मियों ने निजी बस पर पथराव कर दिया। बस चालक का आरोप है कि वो निजी बस स्टैंड से गंगानगर के लिए सवारी भरकर रवाना हो रहा था। इसी दौरान कुछ अभ्यर्थियों ने कहा कि हमारे साथी बस स्टैंड पर खड़े इंतजार कर रहे हैं। इस पर बस को निजी रोडवेज डिपो पर ले जाया गया, जहां पर रोडवेज डिपो के कर्मचारियों ने पथराव कर दिया, जिसके बाद घटना की जानकारी मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची। ऐसा बताया जा रहा है कि एक परीक्षार्थी और बस चालक के सिर में हल्की चोट भी आई है। इस पूरे मामले में बाड़मेर आगार के मुख्य प्रबंधक उमेश नागर ने बताया कि जिला प्रशासन ने निजी बसों के लिए अलग से स्थायी बस स्टैंड बनाया था। मीटिंग में यही तय हुआ था रोडवेज बस से बस स्टैंड में रवाना होगी। इसके बावजूद निजी बस स्टैंड वाले बस स्टैंड पर आकर अव्यवस्था कर रहे हैं। उसकी बस रोडवेज वर्कशॉप ले जा रहे थे। इस दौरान कर्मचारियों ने उन्हें रोककर बस स्टैंड से बाहर भेजा गया। जिस तरह का आरोप लगा रहे हैं वो सारे निराधार है। ये आपसी रंजिश का मामला है और कुछ भी नहीं है। बेवजह हम पर आरोप लगाए जा रहे हैं। इस पूरे मामले में बाड़मेर आगार के मुख्य प्रबंधक उमेश नागर ने बताया कि जिला प्रशासन ने निजी बसों के लिए अलग से स्थायी बस स्टैंड बनाया था। मीटिंग में भी यही तय हुआ था रोडवेज बस से बस स्टैंड से रवाना होगी। इसके बावजूद निजी बस वाले बस स्टैंड पर आकर अव्यवस्था कर रहे हैं। मेरी बस रोडवेज वर्कशॉप में ले जा रहे थे। इस दौरान कर्मचारियों ने उन्हें रोककर बस स्टैंड से बाहर भेजा। जिस तरह का भी आरोप लगा रहे हैं वो सारे निराधार हैं। ये आपसी रंजिश का मामला है और कुछ भी नहीं है। बेवजह हम पर आरोप लगाए जा रहे हैं। JagrukTV की बाड़मेर से ठाकुर राम मेघवाल की रिपोर्ट।